सो, आज से स्टार्ट हो रहा है जो बंगाल टाइगर सीरीज़ का पार्ट वन। सो, आज करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड उसके साथ जितना जितना इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ज़रूरत है वो आज हम लोग देखेंगे। तो अभी तक अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए। और अभी तक जितना भी वीडियो अपलोडेड है आप लोग चैनल को जाके चेकआउट कर सकते हैं और उसके साथ जो प्लेलिस्ट है वो प्लेलिस्ट डबल ई एम सी क्यू है वो प्लेलिस्ट आप लोग जाके चेक कर सकते हैं और उसके साथ आप लोग जितना भी क्वेश्चन है उसके साथ कॉन्सेप्ट एंड क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए लेट ना करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल एक चीज़ हम बता दे रहे, जो प्रीवियस जो WBSETCL JE 2016 का पार्ट थ्री क्वेश्चन था उसमें जो एक क्वेश्चन था टेन मिनट एंड फिफ्टीन मिनट्स का जो जो एक केटल का क्वेश्चन था उसमें बहुत ज़्यादा कोई रॉकेट साइंस नहीं यूज़ हो रहा है। यहाँ पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट यहाँ पर यूज़ हो रहा है और वो कॉन्सेप्ट पूरा डिपेंडेबल है रेजिस्टेंस के ऊपर। वो वीडियो में आप लोग जाके देखिएगा, पूरा डिटेल्स हम समझा के रखे कैसे पूरा रेजिस्टेंस के ऊपर काम करके वो लेंथ इंक्रीज हो रहा है। अगर अभी भी कन्फ्यूजन है तो हम छोटा सा एक पार्ट बोल दे रहे हैं कि पहले तो बोला था वहाँ पर कि टेन मिनट लग रहा है, ठीक है, और उसको हम टाइम इंक्रीज कर दे रहे हैं फिफ्टीन मिनट। तो यहाँ पर एक सिंपल चीज़ है, टाइम मेरा इंक्रीज हो गया, it means power हमको कम देना है। तो यहाँ पर एक फॉर्मूला यूज होगा P equals to V square upon R. Power हमको यहाँ पर कम देना होगा, पहले तो हम टेन मिनट दे रहे थे, अभी देंगे फिफ्टीन मिनट, तो पावर हमको कम देना पड़ेगा, तो रेजिस्टेंस मेरा ऑटोमेटिकली इंक्रीज होगा क्योंकि यहाँ पर वोल्टेज मेरा कांस्टेंट है, यहाँ पर सप्लाई हमको सेम ही दे रहे हैं। जब दस मिनट और फिफ्टीन मिनट, दस मिनट एंड फिफ्टीन मिनट दोनों ही हम अप्लाई कर रहे हैं तब मेरा सप्लाई जो है वो सेम ही है, लेकिन पावर मेरा यहाँ पर डिक्रीज हो रहा है तो रेजिस्टेंस मेरा इंक्रीज हो जा रहा है। ठीक है, सो यहाँ पर और एक फार्मूला आप लोगों को पता है, R equals to rho into L upon A, A L upon A. तो आर किसके साथ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल। तो मेरा यहाँ पर रेजिस्टेंस अगर इंक्रीज होगा तो ऑटोमेटिकली लेंथ भी इंक्रीज होगा। अगर ये एक क्वेश्चन हम वहाँ पर भी बोले थे, ये क्वेश्चन अगर उल्टा देता, अगर पहले बोलता कि फिफ्टीन मिनट, then आपको बोलता अगर टेन मिनट, तब आपका यहाँ पर लेंथ आपका डिक्रीज होता। ठीक है, क्योंकि मेरा पहले टाइम तो फिफ्टीन मिनट, टाइम हमको अभी कम कर दे रहे हैं, मतलब मेरा पावर ज़्यादा लाएगा, तो पावर ज़्यादा लाएगा तो रेजिस्टेंस मेरा डिक्रीज होगा, तो रेजिस्टेंस डिक्रीज होगा तो मेरा लेंथ भी डिक्रीज होगा। ये तो छोटा सा कॉन्सेप्ट है, डिप्लोमा में इतना डिटेल्स नहीं जाएगा, तो हम तभी भी वो क्वेश्चन में हम समझा दिए थे। ठीक है, तो आज का पहला क्वेश्चन देख लीजिए। आज का पहला क्वेश्चन क्या है, स्क्रीन में देखिए। पहला क्वेश्चन मिक्स्ड क्वेश्चन रहेगा, उसके साथ मिक्स्ड कॉन्सेप्ट भी रहेगा, तो उसके साथ आप लोग बहुत कुछ सीखेगा। तो देखिए ऑनलाइन एग्जाम ये बार होने वाला है, तो टीसीएस का पैटर्न में भी कुछ क्वेश्चन जरूरत है, तो वो क्वेश्चन भी हम कराएंगे। आज थोड़ा क्वेश्चन इजी टू मॉडरेट है, ठीक है, हम पहले बता दे रहे हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following standard has to be follow for drawing an electrical installation plan. तो इंडियन इलेक्ट्रिसिटी जो रूल है, स्टैंडर्ड जो रूल है, उसके अकॉर्डिंग इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन प्लान में कौन सा रूल यहाँ पर यूज होता है। ऑप्शन ए देखिए I S three seventy five nineteen eighty five ऐसे करके ए बी सी डी यहाँ पर दिया है। तो यहाँ पर यूज होता है option number D I S three seventy five nineteen fifty one का जो रूल है वो यूज होता है इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशन के लिए, ठीक है। और एक चीज़ देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर जो है seven thirty two nine eighty nine वो आपका यूज होता है इलेक्ट्रिकल वायरिंग इंस्टॉलेशन के लिए। तो कहीं पर भी अगर क्वेश्चन आएगा कि इलेक्ट्रिकल वायरिंग इंस्टॉलेशन के लिए कौन सा इंडियन स्टैंडर्ड रूल यूज होता है, तो ये यूज होता है आपका seven thirty two nineteen eighty nine, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the equivalent resistance of the circuit shown in figure. So यहाँ पर जो सर्किट यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये सर्किट है, ये इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा, ठीक है। ऑप्शन देखिए यहाँ पर है six, eight, fourteen and twenty ohm, ठीक है। तो कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे, इजी है। हम इस पहले बोले कि आज का क्वेश्चन इजी है, थोड़ा पैरेलल सीरीज सर्किट का भी कॉन्सेप्ट भी यहाँ पर ज़रूरत है, तो बेसिक, मॉडरेट और टफ, थोड़ा हाई लेवल का क्वेश्चन तीनों लेके हम चलेंगे। तो ऐसे कोई बात नहीं कि सब स्टूडेंट को लेके भी हमको भी चलना पड़ेगा, तो ऐसे कोई बात नहीं कि हम इतना इजी क्वेश्चन क्यों दे दिया आप लोग पूछेंगे, तो सब कुछ करने पड़ेगा, ठीक है। अगर आपको आता है तो ये स्किप करके निकल जाइए। तो देखिए यहाँ पर क्या करेंगे डायरेक्टली, पहले तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि ये दोनों पैरेलल में है, तो ये सर्किट को क्या करना है, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हमको निकालना है, आर इक्विवेलेंट यहाँ पर निकालेंगे। तो जिस कैंडिडेट का प्रैक्टिस है तो वो इजीली आराम से निकाल देगा, ये कैसे हो जाएगा। सिक्स एंड थ्री पैरेलल करेंगे तो क्या होगा, और उसके साथ एटीन सीरीज में होगा, फिर जो टोटल आएगा उसके साथ फाइव सीरीज में होगा, फिर ये दोनों पैरेलल करेंगे तो मेरा टेन सीरीज में आ जाएगा, तो आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये तो सिंपल है। लेकिन अगर किसी को करना है तो क्या करेंगे, देखिए पहले <clears throat> जितना आपका प्रैक्टिस रहेगा उतना जल्दी ये सब होगा, ये सब आता है। और एस एस सी जेई में जैसे जितना स्टैंडर्ड अच्छा अच्छा एग्जाम होता है सब एग्जाम में ये सब क्वेश्चन आता है, ऐसा कोई बात नहीं कि इतना ईजी नहीं आता है। तो देखिए ये दोनों पैरेलल में है, ये दोनों अगर पैरेलल में है तो हम पहले सिखाए हैं, जितना भी कैंडिडेट मेरा फॉलो करता है मेरा वीडियो, तो पैरेलल में रहेगा तो थ्री पैरेलल सिक्स, तीन के साथ सिक्स पैरेलल में है, और ये दोनों के साथ एटीन क्या है सीरीज में है, मतलब three parallel six plus eighteen series में ऐड होता है, और पैरेलल में वन अपॉन करके होता है, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, ठीक है। तो थ्री पैरेलल सिक्स करेंगे तो डायरेक्टली एग्जाम में तो उतना टाइम नहीं रहता, तो क्या होगा three into six divided by three plus six nine plus eighteen, directly करेंगे तो क्या होगा थ्री सिक्स eighteen, eighteen upon nine two, two plus eighteen twenty ohm. तो ये जो तीनों रेजिस्टेंस था, ये तीनों रेजिस्टेंस हट के क्या हो गया, एक रेजिस्टेंस जिसका वैल्यू क्या है ओनली ट्वेंटी ओम। तो ये आपका हो गया ट्वेंटी ओम, इसके साथ क्या है पाँच ओम और इसके साथ है दस ओम, ये हो गया आपका ट्वेंटी ओम। तो फिर देखिए ट्वेंटी ओम और फाइव ओम, ये ट्वेंटी एंड फाइव ये दोनों आपका किसमें है पैरेलल में। तो ये पैरेलल में जब कन्वर्ट आर इक्विवेलेंट निकाल लेंगे तो क्या होगा, फिर पैरेलल में है ट्वेंटी पैरेलल फाइव, फिर इसके साथ क्या है प्लस टेन, तो ट्वेंटी पैरेलल फाइव करेंगे तो सेम ये जो रूल अप्लाई किया है सेम ट्वेंटी इंटू फाइव plus twenty plus five होता है आपका ट्वेंटी फाइव, तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फिर फोर ज़ा टेन प्लस टेन, तो टेन प्लस फोर क्या हो गया आपका फोर्टीन ओहम इसका आंसर हो गया। मतलब आर इक्विवेलेंट, आर इक्विवेलेंट अगर निकालने के लिए बोलेगा तो सीधा सीधी आप लोग समझिएगा छोटा करना है सर्किट को, जितना छोटा होगा बस छोटा कर लिए मेरा आंसर निकल गया। और पैरेलल में डायरेक्ट आप लोग ऐसे कीजिएगा, यहाँ पर अगर करिएगा अगर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus dot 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 ऐसा अगर करिएगा तो फिर दिक्कत होगा, फिर आप लोग एलसीएम लीजिएगा, तो इसलिए हम यहाँ पर डायरेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो चलिए पहला ये तो हो गया आपका दूसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन में हम लोग मूव करते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन है the unit of luminous flux. So luminous flux का यूनिट क्या है? यहाँ पर देखिए लुमेन है, कैंडेला है, फुट कैंडल है and N O T, it means none of the above, ठीक है। सो लुमिनियस फ्लक्स का यूनिट होता है आपका लुमेन, ये तो आप लोग जान लीजिए। लुमिनियस फ्लक्स तो एक एनर्जी होता है और ये डिनोट किया जाता है फाई से। और लुमेन, लुमेंस का एक फॉर्मूला यहाँ पर याद रखिए, ये फॉर्मूला ज़्यादातर एग्जाम में आता है, इवन ये फॉर्मूला से आपका एक न्यूमेरिकल भी दे सकता है, ठीक है। तो क्या होता है, lumen equals to candle power of a source into omega, omega means solid angle. तो lumen equals to candle power, CP बोलते हैं इसको, जैसे मैथ में कॉस्ट प्राइस यूज करते हैं, यहाँ पर CP candle power into omega. Omega omega क्या होता है आपका सॉलिड एंगल, और सीपी हम बोलते हैं कैंडल पावर, ठीक है। ये फॉर्मूला आप लोग लिख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है lighting in restaurant and malls is an example of. So आप लोग मॉल गए हैं और रेस्टोरेंट भी गए हैं, तो रेस्टोरेंट एंड मॉल में जो लाइट यूज़ किया जाता है वो किस टाइप का लोड है? देखिए इंडस्ट्रियल, डोमेस्टिक, एग्रीकल्चर, कमर्शियल। तो ये तो इजीली आप लोग ऑप्शन एलिमिनेट करके कर सकते हैं। इंडस्ट्रियल तो नहीं है, वो तो एक इंडस्ट्री नहीं है फर्स्ट ऑफ ऑल। सेकंड क्या, डोमेस्टिक घर तो नहीं है वो। तीसरा क्या, एग्रीकल्चर, वो तो एग्रीकल्चर का कुछ काम नहीं करता है। तो चौथा क्या बचा, चौथा आपका कमर्शियल लोड ही होगा। क्लियर। सो देखिए यहाँ पर एक चीज़, आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पर जो आपका डोमेस्टिक लोड है, डोमेस्टिक लोड में हम लोग क्या क्या यूज़ करते हैं नॉर्मली, जो टीवी, फैन, एसी, फिर रेफ्रिजरेटर, फिर स्मॉल कुछ मोटर्स यूज़ कर लेते हैं, हीटर, ये सब यूज़ कर लेते हैं, तो वो कुछ कुछ घंटे के लिए चलता है। ऐसा तो कोई बात नहीं कि फ़ैन फ़ैन मेरा चल रहा है तो चल रहा ही, ठीक है, ट्वेंटी फोर आवर मेरा फ़ैन चल रहा है ऐसा तो नहीं है, बीच में दो घंटा चला फिर रुक सकता है, फिर बीच में पाँच घंटा भी चल सकता है, दस मिनट भी चल सकता है, ऐसे चलता है, ठीक है। और नेक्स्ट आपका अगर आ जा रहा है कॉमर्शियल, कॉमर्शियल जैसे ये शॉप किसी दुकान हो गया, फिर आपका ये जो रेस्टोरेंट मॉल ये सब हो गया, इसमें क्या होता है, इसमें आपका कुछ भी चीज़ अगर चल रहा है वो कंटिन्यू चल रहा है। अगर आप मॉल में घुसेंगे, दिन में भी मॉल में घुसेंगे, अगर सुबह आठ बजे से मॉल चालू हुआ, रात आठ बजे तक मॉल खुला हुआ है, तो मतलब आठ से आठ तक पूरा लाइट जलता है मॉल का अंदर, ठीक है। तो यह कुछ कंटिन्यू चलता है। तो यह अगर कंपेयर करें कॉमर्शियल के साथ जो डोमेस्टिक है, तो ये कंपैरिजन यहाँ पर समझ में आता है, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है in DC motor, DC motor starter are used. DC motor में स्टार्टर क्यों यूज किया जाता है? सिंपल सीधा साधा क्वेश्चन है। To increase the starting torque, to limit the starting current, ये दोनों में से क्या ऑप्शन क्या होगा? Only A, only B, both A and B and none of the above, कौन सा ऑप्शन होगा? तो डीसी मोटर में स्टार्टर हम लोग क्यों यूज करते हैं? जो स्टार्टिंग करंट है उसको लिमिट करने के लिए, ठीक है, ये है आपका मेन आंसर। तो यहाँ पर एक चीज़ आप लोग देख लीजिएगा, जो <clears throat> डीसी मोटर का ईएमएफ इक्वेशन क्या होता है? EB equals to V minus I A into R A, ये आपका होता है डीसी मोटर का ईएमएफ इक्वेशन। अगर यहाँ से V लिखा निकाले तो क्या होगा? V equals to EB plus I A into R A. देखिए यहाँ पर ईबी जीरो होता है, कब ईबी जीरो होगा? EB means back EMF कब आपका जीरो होता है? जब आपका स्टार्टिंग स्टार्टिंग में आपका तो ईबी जीरो ही होगा ना। कैसे जीरो होता है? देखिए ईबी इज क्या होता है आप लोगों को आई होप फॉर्मूला पता है, EB is directly proportional to N into phi. तो स्टार्टिंग में मैं एन क्या है स्पीड, तो स्टार्टिंग में मेरा स्पीड कुछ रहता है नहीं रहता है, तो जीरो, तो जीरो से कुछ मल्टीप्लाई होता है तो जीरो ही रहता है, ठीक है। तो अगर यहाँ पर जीरो होता है तो यहाँ पर एक चीज़ हम लोग कर सकते हैं, देखिए we equals to यहाँ पर आई ए इंटू आर ए हो गया, तो यहाँ पर यहाँ से हम लोग अगर आर ए आई ए निकाल लिए, आई ए क्या होगा आपका we upon R A. तो यहाँ पर अगर देखिए आप लोग ये जो आर ए है, आर अगर आर ए मेरा स्मॉल होगा तो करंट बहुत ज़्यादा होगा, तो ये करंट को लिमिट करने के लिए स्टार्टर जरूरत है। और ये जो आर्मेचर करंट है, आर्मेचर करंट को भी लिमिट करने के लिए एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस लगाया जाता है, क्योंकि जो आर्मेचर करंट है उसको लिमिट किया जाए, ठीक है। तो ये यहाँ पर ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कंट्रोल सिस्टम का। An automatic toaster is a dash loop control system. Automatic जो टोस्टर हम लोग यूज़ करते हैं वो टोस्टर कौन सा कंट्रोल सिस्टम के अंदर आता है? एक होता है आपका ओपन लूप, दूसरा होता है आपका क्लोज लूप, ठीक है। तो open loop, close loop, partially close, any of the above. तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा ओपन लूप, ठीक है। Two types of control system का लूप यूज यहाँ पर हम लोग करते हैं, एक होता है आपका ओपन, दूसरा होता है आपका क्लोज। तो यहाँ पर देखिए ओपन लूप का यहाँ पर तो एक एग्जाम्पल हो गया ऑटोमेटिक टोस्टर, और एक एग्जाम्पल दे सकते हैं आप लोग ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, फिर टी और कॉफ़ी मशीन हो सकता है, ये सब एग्जाम्पल हो सकता है, और आपका रेफ्रिजरेटर भी हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम लोग चल रहे क्लोज लूप में, वह है वो एक complicated close loop complicated control system है। तो वो कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम में मेन इंपॉर्टेंट एक चीज़ हम बता दे रहे हैं, एसी जो एयर कंडीशनर यूज़ करते हैं उसका एग्जांपल हो सकता है। दूसरा क्या, दूसरा हो सकता है हम लोग का जो अंदर रेस्पिरेटरी सिस्टम जब चलता है, जो रेस्पिरेटरी जैसे हम लोग सांस लेते हैं, जो सांस एंड हार्ट का जो टोटली बायोलॉजिकल जो पूरा टोटल प्रोसेस है उससे आप लोगों को पता चलता है, वो एक ओपन लूप सॉरी ये वो एक क्लोज लूप सिस्टम होता है, ठीक है। और यहाँ पर एक सिंपल चीज़ बता दे रहे हैं, जो टोस्टर होता है, टोस्टर में सिंपली क्या काम करता है, सिंपली सप्लाई देता है। और टोस्टर में क्या रहता है, जो वायर रहता है एकदम थिन रहता है और वो सीरीज में एक साथ में कनेक्टेड रहता है। जितना बार आपका ब्रेड रहता है उतना एक लंबा बड़ा साइज का आपका स्क्वायर स्क्वायर जैसा बड़ा साइज का ऐसे एक सीरीज में आपका थिन वायर रहता है, उसमें क्या सप्लाई दिया जाता है, तो जो स्टेडी सप्लाई दिया जाता है तो उससे हीट होता है और जो ब्रेड है बहुत जल्दी कुक हो जाता है। ये सिंपल प्रोसेस है इलेक्ट्रिकल टोस्टर का। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है the coordination number of a simple cubic structure. ये मटेरियल सिस्टम का एक क्वेश्चन है, कोऑर्डिनेशन नंबर होता है, ठीक है। आ, फिर एटॉमिक पैकिंग एफिशिएंसी होता है। अगर आप लोग नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक बी एक दिए देंगे वीडियो, वो जाकर आप लोग देख दी, देख लीजिएगा। एक हम छोटा सा यहाँ पर इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पर लिखे लिख के रखे हैं, वो आप लोग जाकर कॉपी में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, आंसर आपका होगा सिंपल क्यूबिक के लिए कोऑर्डिनेशन नंबर होता है छः। यहाँ पर अगर आठ बोले, आठ किसके लिए होता है, आठ होता है आपका बीसीसी के लिए, body centred cubic, and face centred cubic के लिए होता है कोऑर्डिनेशन नंबर बारह, और जो डायमंड क्यूबिक के लिए लिए होता है ये आपका चार, ठीक है। ये सब चीज़ आप लोग याद रखिए और जो वीडियो बोले वो आप लोग जरूर जाके देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है the speed of a four pole fifty hertz synchronous machine will be. ये तो एकदम ईजी क्वेश्चन है, तभी भी हम एक जरूर मतलब लाए हैं। तो क्या होगा, स्पीड यहाँ पर बोला है, स्पीड का फॉर्मूला क्या है, N S equals to one twenty F upon P. One twenty into frequency कितना बोला है यहाँ पर फिफ्टी, पोल कितना बोला है चार, तो ये अगर जाएगा फोर थर्टी जा thirty into fifty one five double zero R P M. तो ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। जब आपका थोड़ा मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन देता है उसके बीच में ये सब क्वेश्चन घुसा देता है इजी इजी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the unit of electrical intensity is, जो इलेक्ट्रिकल फील्ड इंटेंसिटी है उसका यूनिट क्या होता है, उसका यूनिट होता है newton per coulomb. Electric electrical field intensity equals to क्या होता है आपका एफ अपॉन क्यू, तो F upon Q, F force newton और ये आपका charge coulomb. Newton upon coulomb भी दिया हुआ रहेगा या तो न्यूटन कूलम इनवर्स भी ऐसे भी रहता है, तो जैसा ऑप्शन रहेगा आप लोग वैसे करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is part of diesel engine power plant. जो डीजल इंजन पावर प्लांट होता है उसमें ये कौन सा पार्ट है, तो आप लोग अगर थोड़ा सा भी जितना भी प्लांट है, डीजल है, थर्मल है, न्यूक्लियर है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक है, थोड़ा सा भी जो कन्वेंशनल प्लांट है वो आप लोग एक बार भी अगर पढ़े हैं तो यहाँ पर से आप लोग आंसर निकाल लीजिएगा, क्योंकि देखिए ये ऐसे ही आंसर फॉर्म यहाँ पर है कि सब अलग अलग प्लांट का आंसर दिया है। पहला इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, दूसरा है पेन स्टोव, तीसरा है एयर इंटेक सिस्टम, चौथा है रिएक्टर। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर किस कहाँ पर यूज होता है, थर्मल, तो ये तो नहीं होगा। दूसरा पेन स्टोव कहाँ पर यूज होता है, हाइड्रोइलेक्ट्रिक, ये भी नहीं होगा। तीसरा क्या, एयर इंटेक सिस्टम, यहाँ पर देख सकते हैं क्या हो सकता है, ये नहीं हो सकता। चौथा क्या है, रिएक्टर, रिएक्टर है आपका न्यूक्लियर का, तो ये तीनों तो नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। Clear. So next question, next question देख लीजिए।
Which of the following relay is used on long transmission line? Long transmission line के लिए कौन सा रिले यहाँ पर यूज़ किया जाता है? देखिए यहाँ पर हम एक चीज़ यहाँ पर लिख दे रहे, एक लॉन्ग, एक मीडियम एंड एक शॉर्ट, ये तीनों लाइन के लिए कौन कौन सा रिले यहाँ पर यूज होता है। आप लोग ये जो लिख दे रहे हैं हम, ये आप लोग कॉपी में लिख लीजिए, याद हो जाएगा, ठीक है। सो देखिए तीनों चीज़ के लिए ये आपका है लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन, ये है आपका मीडियम ट्रांसमिशन लाइन, ये है आपका शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन, ठीक है। लॉन्ग के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, मो रिले। मीडियम के लिए इम्पीडेंस रिले, क्लियर, और शॉर्ट के लिए रिएक्टेंस रिले, ठीक है। तो क्या हम बोले, लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में हम लोग यूज़ करते हैं मो, मीडियम ट्रांसमिशन लाइन में हम लोग यूज़ करते हैं इम्पीडेंस, और शॉर्ट में यूज़ करते हैं हम लोग रिएक्टेंस, ठीक है। तो क्या आप लोग अगर भूल जा रहे हैं तो ऐसे आप लोग याद याद रख सकते हैं। मीडियम जो है एम आई, एम आई जो मोबाइल कंपनी है, एम आई आप लोग याद रखिएगा, एस आर के करके आप लोग याद रख सकते हैं, अपना पूरा अपना ऊपर है, ठीक है। और लॉन्ग लॉन्ग में आप लोग मो यूज़ कर लीजिए, ठीक है। ये नॉर्मली अगर कोई ट्रिक्स यूज़ होता है तो आप लोग कर लीजिए, तो ऐसा करके याद रखिएगा तो इजीली याद रहिएगा। नहीं तो जब आप लोग एग्जाम में बैठेगा मीडियम के जाएगा क्या कर देंगे रिएक्टेंस, या शॉर्ट के जाएगा इंपीडेंस, ऐसे दिक्कत होता है, ठीक है, इसीलिए हम बोल दे रहे। सो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख लीजिए। नेक्स्ट है the given symbol relates to, तो जो ये पर, यहाँ पर ये सिंबल दिया है ये कौन सा ऑप्शन के साथ रिलेट कर रहा है, underground line, overhead line, plant cable और एग्जिस्टिंग केबल। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, option number A underground line. तो यहाँ पर देखिए ये जो सिंबल है ऐसा सिंबल यूज होता है अंडरग्राउंड लाइन के लिए, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ हम बता दे रहे हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ जितना भी इलेक्ट्रिकल सिंबल है ये हम ऐसे छोटा छोटा शॉर्ट्स जैसे होता है, शॉर्ट्स जैसे होता है उसके हिसाब से हम ला देंगे। एक मेरा इलेक्ट्रिकल सिंबल का वीडियो भी है, मतलब वीडियो नहीं वो आपका शॉर्ट्स है, वो आप लोग जाके देख सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा जो क्रिटिकल सिंबल है वहाँ पर भी वो शॉर्ट्स भी हम ला देंगे, ठीक है। तो आज एक छोटा सा ही वीडियो था, छोटा सा वीडियो था, लेकिन छोटा छोटा जो कॉन्सेप्ट था, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट था वो हम लाए। और मिक्स्ड क्वेश्चन भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ था, एस्टिमेशन, कॉस्टिंग, इल्यूमिनेशन, फिर मशीन, फिर देखिए circuit, control system, power plant, फिर basic electrical, electrostatics, different types of मिला के हम क्वेश्चन लाए थे, एक एक करके लाए थे। छोटा छोटा क्वेश्चन था, कॉन्सेप्ट भी अच्छा से सीख पाइए। ऐसे मतलब ये जैसे हम रिलेटेड क्वेश्चन बता दिए वो क्वेश्चन नेक्स्ट भी आए, इन फ्यूचर आएगा तो कभी भी आप लोगों को दिक्कत नहीं होगा। तो ऐसे आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन, ठीक है। और इसके साथ ये तो क्लास कंटिन्यू चलेगा, ठीक है। और अगर अभी तक ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर आप लोग क्या करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए और एक लाइक दीजिएगा, ठीक है। और कुछ प्रॉब्लम रहा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, अगर टाइम मिलेगा तो हम कमेंट कर देंगे। ओके, सो अगर अभी तक पूरा वीडियो मेरा जो चैनल में जितना भी है अपलोडेड अच्छा इलेक्ट्रिकल का वीडियो वो आप लोग नहीं देखे तो जाके देख सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। ओके, और Facebook and Instagram and Telegram में आप लोग फॉलो कर सकते हैं, किसमें, लर्न विद प्रोनॉय आप लोग सर्च कीजिएगा, क्या बोले हम, लर्न विथ प्रोनॉय ये सर्च कीजिएगा आप लोग टेलीग्राम एंड इंस्टाग्राम में, ठीक है, यहाँ पर जाके फॉलो कर सकते हैं आप लोग अब, ठीक है। और फेसबुक में, फेसबुक में भी ये लर्न विद प्रोनॉय एक पेज है, वहाँ पर जाके आप लोग फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं इसके पार्ट टू, मतलब सेट टू में हम लोग मिलते हैं। आज सेट वन हो गया है बंगाल टाइगर सीरीज़ का। और ये और एक चीज़ हम बता दें, ये किसी भी एग्जाम के लिए आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तो चलिए आज तक के लिए इतना ही। Thank you and good bye.